नमस्कार, welcome back to SiddhachalamLaboratory। आइए आज हम आपके लिए एक नई फेलोशिप की जानकारी लेके आए हैं, that is WISE SCOPE Fellowship। ये फेलोशिप स्पेशली वुमेन के लिए है जिन्होंने पीएचडी कर लिया है और वो अपना आगे का करियर भी रिसर्च में देखना चाहते हैं, तो it's like post doc study भी हम इसे कह सकते हैं। तो इसमें मेन जो ब्रॉड एरिया है वो है, फर्स्ट है इसका energy, water and waste management, second engineering and technology development, third one is environment, climate and sustainable development, fourth is agriculture and allied sciences, and fourth fifth is health, food and nutrition. तो आप इसमें से किसी पांच, पांचों में से किसी एक में अपना प्रपोजल बनाइए और सबमिट कीजिए। इसमें बेसिकली देखिए इसकी एलिजिबिलिटी आपको बताते हैं। इसमें कैंडिडेट रेगुलर एम्प्लॉय नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं अगर आप रेगुलर एम्प्लॉय नहीं हैं। आपकी एज 27 से 60 के बिटवीन होना चाहिए। <coughs> आप पीएचडी इन बेसिक या अप्लाइड साइंस आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अब आप हमको फाइनेंशियल सपोर्ट बताते हैं। इसमें बेसिकली आपको 55,000 पर मंथ मिलेगा, H R A as per norm मिलेगा एंड <coughs> रिसर्च ग्रांट 2 लाख मिलेगा for per year and field demonstration other things के लिए 1 लाख रुपए एंड स्मॉल इक्विपमेंट जो कि 2 लाख तक आप ले सकते हैं। प्रोजेक्ट का टेन्योर जो है वो अप टू 3 इयर्स है, तो I think this is very good. Selection process, selection process basically <coughs> D ये वाइज फेलोशिप जो है वो ग्रास रूट लेवल के प्रोजेक्ट्स को ही इनवाइट कर रहे हैं। सेकेंड, एप्लीकेंट का प्रोफाइल बहुत स्ट्रांग होना चाहिए और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपका प्रपोजल ब्लैक फ्री होना चाहिए और सोसाइटी के बेनिफिट में होना चाहिए। अप्लाई करने के लिए आप डायरेक्टली इनकी साइट पे जाइए, लेकिन वहाँ पे सबमिट करने के पहले आप सारे डॉक्यूमेंट्स रेडी रख लीजिए। तो आप ये वाला फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं। गूगल में सिंपली जाके आप WISE SCOPE Fellowship लिखेंगे तो ये <coughs> वर्ड फाइल मिल जाएगा। इसमें सारे इंस्ट्रक्शंस दिए हैं। देखिए instructions for filling online application, तो आपको E, E P M S portal पे जाना है, लॉगिन करना है, आपको अपना फॉर्म फिल करना है, सारी चीज़ों का डिटेल आपको यहाँ पे लाइन से दिया हुआ है, आप इत्मीनान से इसको पढ़ सकते हैं। एंड ये थ्रू आउट ईयर ओपन होता है। ये देखिए, the online application portal is open throughout the year for proposal submission. पर I suggest आप आज ही देख रहे हैं तो आज ही जाग जाइए और आज ही इसे सबमिट कर लीजिए। आपको ऑनलाइन सबमिट करना है, हार्ड कॉपी भेजने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है डीएसटी के सेंटर पे। ये कुछ मैंडेटरी डॉक्यूमेंट है <coughs> जो आप फॉर्म फिल करने के पहले आपके ये रेडी होने चाहिए, जैसे कि आपके मेंटर का CV, conflict of interest, endorsement from head of the institute, complete project proposal जिसका साइज़ 5 एम बी से कम होना चाहिए, हाईएस्ट डिग्री का certificate, consent letter from mentor, undertaking, H R A declaration certificate and date of birth proof. ये सारे जो डॉक्यूमेंट्स हैं इसका डिटेलिंग भी आपको आगे के पेजेस में मिल जाएगा कि कौन सी चीज़ें कैसी होनी चाहिए। <laughs> ये यहाँ पे आपको सब फॉर्म भरने का दे दिया है, प्रिस्क्राइब फॉर्मेट फॉर एप्लीकेशन। तो आप पहले एक सॉफ्ट कॉपी पहले रेडी रख लीजिए पूरी तरह से फॉर्म का, फिर आप ऑनलाइन जब भरेंगे तो बस यहाँ से कॉपी पेस्ट करते जाइएगा। फॉर एग्जांपल आप कौन सा आपका थीम एरिया है, आप यहाँ से सेलेक्ट, यहाँ से कॉपी पेस्ट कीजिए और अपना रेडी कीजिए। डिक्लेरेशन हो गया, application format, basic information, institute, budget detail, सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल जाएगा। कौन सी चीज़ कैसी होनी चाहिए, declaration, consent letter, undertaking, house rent allowance किस बेसिस पे मिलेगा, आपको सारा इन्फॉर्मेशन इस एक सिंगल फॉर्म पे मिल जाएगा। तो ज-, अब देर मत कीजिए, जल्दी से जाइए और फॉर्म भरिए। Thank you, bye bye.